हेलो गाइस, आज इस वीडियो में बात करेंगे यूपीएल के स्टॉक के बारे में। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने यूपीएल का टेक्निकल चार्ट ओपन कर रखा है डेली बेसिस पे। और अगर मैं सबसे पहले बात करूँ आरएसआई की, तो आप देख सकते हैं कि आरएसआई इस टाइम चल रहा है 37 के आसपास। तो आरएसआई की तरफ से जो सिग्नल है वो बियरिश है। और अगर बात करें एमएसीडी की, तो आप देख सकते हैं कि एमएसीडी में जो सिग्नल लाइन है और जो सेंटर लाइन है वो दोनों एक साथ चल रही हैं और जो हिस्टोग्राम बन रहा है वो भी बिल्कुल फ्लैट से बन रहे हैं। तो आरएसआई और एमएसीडी की तरफ से जो सिग्नल मिल रहे हैं इस टाइम पे, तो वो तो नो ट्रेडिंग जोन के हैं। और अगर बात करें कैंडल स्टिक चार्ट की, तो आप देख सकते हैं कि जो लास्ट कैंडल बनी है स्टॉक की, वो जस्ट बॉलिंजर बैंड की जो लोअर लाइन है उसको टच करके उसके ऊपर क्लोज हुई है। और आप देख सकते हैं कि करंट टाइम पे ये स्टॉक अपने 20 डीएमए, 50 डीएमए, 100 डीएमए के नीचे ट्रेड कर रहा है और साथ ही साथ जो इसका 100 ईएमए था उसको भी ये ब्रेक करके नीचे ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि ये स्टॉक अब अपने जो 200 डीएमए है उसको रीटेस्ट कर सकता है, जो कि निकल के आता है छह सौ पिचासी, छह सौ सतासी के आसपास। तो मुझे लगता है कि करंट टाइम पे जिस तरीके का पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग एक बार स्टॉक अपने 200 डीएमए को रीटेस्ट कर सकता है। तो जब स्टॉक अपने 200 डीएमए के आसपास आएगा तब वहाँ पे हम एक बार फिर से स्टॉक का रिव्यू करेंगे। लेकिन टेक्निकल बेसिस पे अभी यहाँ पे नो ट्रेडिंग जोन बनता है। लेकिन अगर ये स्टॉक अपने 100 डीएमए को क्रॉस करके उसके ऊपर क्लोज होता है, जो कि निकल के आता है 745 का, तो अगर 745 के ऊपर ये निकल के क्लोज होता है तो हमें एक बार के लिए यहाँ पे 770 तक के टारगेट स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। तो अगर मैं बात करूँ कि यहाँ पे अगर कोई शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेड लेना चाहता है तो उसके लिए क्या सपोर्ट होगा, क्या रेजिस्टेंस होगा, तो यहाँ पर तो मैं किसी को भी सजेस्ट नहीं करूंगा कि कोई यहाँ पे शॉर्ट टर्म पोजीशन बनाए या शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेडिंग करे। लेकिन अगर कोई स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में लॉन्ग टर्म के लिए रखना चाहता है तो डेफिनेटली रख सकता है। लॉन्ग टर्म पर्पज से स्टॉक काफ़ी अच्छा है, क्योंकि आप देख सकते हैं कि कंपनी के फंडामेंटल काफ़ी अच्छे हैं। करंट टाइम पे जो स्टॉक का पी चल रहा है वो इंडस्ट्री के पी से काफ़ी लोएस्ट पे ट्रेड कर रहा है। कंपनी के जो क्वार्टरली रिजल्ट रहे थे, आप देख सकते हैं कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे यहाँ पे गिरावट देखने को मिलती है। लेकिन आप देख सकते हैं कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे यहाँ पे कंपनी ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे यहाँ पे ईपीएस में भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिलती है। अब अगर बात करें बैलेंस शीट की, तो आप देख सकते हैं कंपनी के पास रिजर्व है बीस हज़ार सात सौ चौंतीस करोड़ का और जो डेट है वो है चौबीस हज़ार चार सौ तेरह करोड़ का। तो एज कंपेयर टू डेट जो रिजर्व है वो काफ़ी कम है। लेकिन आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कंपनी लगातार अपने डेट को कम कर रही है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। नेट कैश फ्लो की बात करें तो आप देख सकते हैं कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे यहाँ पे गिरावट देखने को मिलती है। तो ये दूसरी दिक्कत की बात है कि कंपनी को यहाँ पे कैश को लेके प्रॉब्लम हो सकती है एक बार के लिए। अब अगर बात करें कि कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न किस तरीके का है, तो आप देख सकते हैं कि 27.96% की होल्डिंग है प्रमोटर्स के हाथ में, 37.87% की होल्डिंग है एफआईएस के हाथ में, 16.17% की होल्डिंग है डीआईएस के हाथ में, 18% की होल्डिंग है पब्लिक के हाथ में। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिलते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न में, लेकिन डीआईएस ने बहुत माइनर सी अपनी होल्डिंग्स को बढ़ाया है यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। तो यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ कंपनी से रिलेटेड कुछ और इन्फॉर्मेशन शेयर कर देता हूँ, जिससे जो भी यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए पोजीशन बनाना चाहता है तो उसको जो ओवरऑल परफॉर्मेंस रही है अभी तक कंपनी की, वो पूरी तरीके से क्लियर हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो बुक वैल्यू है उसमें भी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे काफ़ी अच्छी इंप्रूवमेंट देखने को मिलती है। रिटर्न ऑफ इक्विटी में भी काफ़ी अच्छी इंप्रूवमेंट देखने को मिलती है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। जीरो प्रमोटर प्लेज है, तो मुझे ऐसा लगता है कि लॉन्ग टर्म बेसिस पे स्टॉक को बाय करके चला जा सकता है, लेकिन यहाँ पे एकदम से बाय नहीं करना है क्योंकि स्टॉक ने अपने 20 DMA, 50 DMA, 100 DMA और इनफैक्ट 100 EMA तक को ब्रेक कर दिया है। तो अभी थोड़ा सा वेट करना है, एक बार स्टॉक अपने 200 DMA को रिटेस्ट कर ले तो उसके बाद हम सोचेंगे कि स्टॉक वहाँ पे किस तरीके से ट्रेड कर रहा है, किस तरीके से कंसोलिडेट कर रहा है, क्या वहाँ से बाउंस बैक ले सकता है। तो एक बार हम वहाँ पे फिर से रिव्यू करेंगे। तो एक बार स्टॉक अपने 200 DMA के आसपास आ जाए उसके बाद वहाँ पे पोजीशन बनाने की सोचिएगा। अभी के लिए यहाँ पे नो ट्रेडिंग जोन है, तो बिल्कुल भी यहाँ पे ट्रेड मत कीजिए, बिल्कुल भी फ्रेश एंट्री मत कीजिए, तो थोड़ा सा वेट कीजिए, उसके बाद यहाँ पे पोजीशन बनाइए। तो अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Bye bye.